आज हम आपको एक ऐसे जाने पहचाने पेड़ के बारे में बताएंगे जिसके फलों का इस्तमाल सुके मेवे के तौर पर होता है और साथ ही इस पेड़ के जो बॉड़ी पार्ड्स हैं उनका इस्तमाल भी बहुत से घरेलू इसके अलावा अगर आपको जानकारी अच्छी लगे तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब वीडियो को लाइक और सेयर करें आज हम बात करेंगे अक्रोट की जी हाँ जिसको वलनेट भी बोलते हैं इसकी दो परजातियां आती हैं जिनमें एक जंगली अक्रोट और एक खेती वला अक्रोट होता है तो आभी आप जो इपॉंट देख रहे हैं शोटा प्लान एक खेती वला अक्रोट है और अगर हम खास्यत बनाएं आपको इन दोनू परजातियों की जो जंगली जाती होती है वो लंबाई में जड़ा ग्रो करती है और उसकी लंबाई 100-200 फूर्टक होती है इसकी तुन्ना में खेती वाल अखरोड 40-90 फूर्टक उचा होता है और उनकी फल में भी विसेशता होती है जंगली अखरोड का फल और क्रिसी अखरोड का फल आगर आप देखेंगे तो आपको एक समान दिखाई देंगे लेकिन जब आप फल को तोड़ेंगे तो जंगली अखरोड का जो फल का छिलका होता है वो मोटा होता है और उसमें गिरी कम होती है इसके अलावा क्रिसी अक्रोट में खेती वाले जो गिरी होती है वो ज़्यादा होती है और छिलका पतला होता है और इसमें एक परजाती कास्मीरी या काज़ी अक्रोट की भी आती है तो फ्रेंट इसके जो फल होते हैं ये बहुत ही पोसक तत्तों से भरपूर जिनमें की विटामिन E, विटामिन 6 और अन्यम मिनल भरपूर मातर मा पाए जाते हैं तो इसका पल सिहत के लिए तो बहुत अच्छा है ही साथ में इस पॉंधेकी जैसे हमने बताया आपको पॉड़ी पार्ट से बहुत काम के हैं अब हम बात करेंगे इसकी पत्तियों की इसकी पत्तियां दिखने में हरी और कंपॉंड लीफ के तोर पर होती हैं जो एक पत्ली स्टैक से ब्रांज से जूड़ी रहती हैं पत्तियां चूले में कुछ खुर्दरी होती हैं यह इसकी खासियत होती है अक्रोट एक पज़ल वाला पेड़ है जिसमें की जाणों की रितु में पज़ड होना सुरू हो जाता है और पत्तियां इसकी बहुत काम के होती हैं विसेज करकी हमारे घरों का रासन जिसमें कभी एक बार घुन और कीड़े लग जाते हैं तो उनसे बचाओ के लिए इसकी पत्तियों का इस्तमाल बहुती कार करें और इस्तमाल करें कैसे तो उसके बारे में हम आपको बताते हैं इसकी जो आप पत्तियां देख रहे हैं इनको आप लोग कीड़ों से बचाओ के तोर पर इस्तमाल कर सकते हैं यह एक देशी तरीका है और जब भी आप इन पत्तियों का इस्तमाल करें तो आप मैशुर पत्तियां लें जब पेड़ से गिरी हुई भी मैशुर पत्तियां मिल जाती हैं उनको आप छाय में सुखा लें और जब वो अच्छी तरह से सूख जाती है तो आप उनको एक कॉटन के कपड़े में बात करा पोडली बना लें और उस पोडली को जहां भी आप राशन रखते हैं अगर आपके पास कोई कंटेनर है या किसी भी प्रकार का बरतन है उसमें डाल दें और अगर धकन बंद करने की विवस्ता हो या उस बरतन में धकन भी लगा सकते हैं बड़ा बरतन है तो भी आप उसको धकने का इंतिजाम करें और आप देखेंगे जब आपने वो पोडली राशन के अंदर दाल दी है और उसको आपने बंद कर दिया है तो कुछी दिनों में राशन में से या खादी सामगरी आपने रखी है उस में से किडे खुद बखुद निकल जाएंगे या फिर मर जाएंगे और अगर आपने राशन का कंटेनर ऐसी जगे में रखा हुआ है जहाँ पर की नमी नहीं आती है और जहाँ पर सीलन नहों तो आपके द्वारा बनाई गई एक ही पोड़ी दो या तीन साल भी अच्छी तरीके से काम कर सकती है वैसे तो आप हर साल नहीं पोड़ी बना के बदलने तो यह तरीका तो हो गया फ्रेंड्स रासन को कीड़ों से बचाने का और हम दूसर तरीका बताते हैं इसकी आप लोग ने देखा है बर्षात के सीजन में या जो हमारे भाई बैन खेतों में काम करते हैं तो हमारे पेरों की उगलियों के बीच में सडन लालीमा और जलन हो जाती है और उसमें खुजली भी होती ह और दर्द महसूस होता है तो ऐसे अगर आपको लक्षण याँ सिकायत दिख रही है तो उसमें भी इसकी पत्टियां बड़ी कारगर होती है और इनका इस्तमाल आप करेंगे कैसे उसके लिए आप इस अक्षोड की पत्टियों को तरीका वो ही है चाहे में सुका ले घटा कर लिया आपने या तोड़ना या तूटे हुए आपको मिल जाए उसके बाद आप इन पत्टियों का पाउडर बना ले पाउडर बना के भी अगर आप रख लेंगे तो या दो से तीन साल तक या पाउडर भी काम करेगा और दूसर तरीका ये है कि पाउडर में अगर आप थोड़सा पानी मिला ले उसका लिक्विट फॉर्म बना ले उसके बाद आप अपने उगलियों के बीच में लगाए तो आप देखेंगे कि जो आपको परिशानी हो रही है या जो आपको दर्द मैसूस हो रही है तो उससे भी आपको सुटका रहा मिलेगा और उस जलन के अलावा जो सडन से घाव बन गया है वो अभी तीन चार दिन के रोजाना इस्तमाल के बाल जल्द ही भनने लगेगा और आप लोग ये कोसिस करें जो आप पत्यों का पाउडर या पेष्टे इस्तमाल कर रहे हैं उसको रात को सोते समय इस्तमाल कर रहे हैं क्योंकि उससे यह होगा कि जब आप अपने घर के कामों को निप्टा के या जो आपके बाहर के काम भी हैं मुकर निप्टा के जब रात को आप फ्री हो जाते हैं, उसके बाद आप अपने उल्लियों के बीच में लगा लें, जिससे की दवा को अपने काम करने का समय मिल जाएगा, और सुब़े आप दवा को जो आपने पत्यों से बनाई है, दो भी सकते हैं, या आपको समय मिल रहा ह दिन में भी, तो आप 2-3 घंटे के लिए दिन में भी इसको लगा सकते हैं, पसरत यह है कि दवा उल्लियों के बीच में कुछ घंटे तक बनी रहे है, तो आप देखेंगे कुछी समय में आपको परिशानी से मुक्ति मिल जाएगी, तो फ्रेंट्स यह तो हुए दो तरीके जो हमने आवे आपको बताए, एक रासन के लिए और दूसरा दवा के तौर पर, और यह पेड अन्य महत्तोपूर ने काम में भी आता है, जैसे कि पोसकत्तों से तो इसके फल भरेवे होते ही हैं, साथ में इस लकडी का इस्तमाल जो इस पेड की है, जो हमारी बंदूख हैं, उनके कुंदे मनाने में किया जाता है, पुराने समय से ही, क्योंकि यह टिकाव और वेल्ट निस्द मानी जाती है, और छुटे फॉंदे जो होते हैं, आप देख रहे हैं, उनका तना कुछ चिक होता है, और अब आहिंदे देखीया और अभि आपको इसका मैच्वर पेड दिखाते हैं, पर पास में आपको पेड दिखाई देगा, जो मैच्वर है, यह देखीया जो टना है, यह खुर्दरा होता है और दिखने में हलका सफिद और भूरा रंका होता है और इसकी तने में दिरारें पाई जाती है यह देखें इसका बड़ा फलनार पेड़ है और इसमें फल आते हैं तो भी फल आके इसके गिर चुके हैं तो कि अब जाड़े कैसी से शुरू हो गया है तो ऐसी ही दुल्ला भर उतर जानकारी के लिए आप हुमारे चैनल बने रही है थैंक्स तो रहाए पाल